हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका VIDYARTHI COACHING CENTRE के इस यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कार्ल मार्क्स के बारे में, कार्ल मार्क्स की जीवनी के बारे में। हम लोग देखेंगे कार्ल मार्क्स का परिचय, कौन थे, क्या थे, इन्होंने क्या क्या काम किए थे। साथ ही हम लोग जानेंगे इनकी रचनाएं के बारे में, इन्होंने कौन कौन सी रचनाएं की थी, और हम लोग जानेंगे इनके सिद्धांत के बारे में, इन्होंने कौन कौन से सिद्धांत दिए थे। तो शुरुआत करते हैं हम लोग कार्ल मार्क्स के परिचय से। कार्ल मार्क्स का जन्म 5 मई 1818 ईस्वी को जर्मनी के राइन प्रांत के ट्रियर नामक शहर में हुआ था। इनका जन्म एक यहूदी परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम हेनरी मार्क्स था, जो पेशे से एक वकील थे। तो एक इस लाइन आपको याद होना चाहिए, यहाँ से कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन सकते हैं, जैसे उनका जन्म कब हुआ था, तो 5 मई 1818 को, कहाँ पे, तो जर्मनी में राइन प्रांत के ट्रियर शहर में। उनके परिवार क्या थे, तो एक यहूदी परिवार से वो बिलोंग करते थे, और उनके पिता का नाम हेनरी मार्क्स था, जो पेशे से एक वकील हुआ करते थे। आगे अगर हम लोग देखें तो 1824 में इनके परिवार ने ईसाई धर्म को स्वीकार किया और 17 वर्ष की अवस्था में कार्ल मार्क्स ने कानून का अध्ययन करने के लिए बॉन विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि, कि कार्ल मार्क्स ने कानून की पढ़ाई, पढ़ाई कहाँ से किया, तो बॉन विश्वविद्यालय से। इसके बाद उन्होंने बर्लिन और जेना विश्वविद्यालय में साहित्य, इतिहास और दर्शन का भी अध्ययन किया। 1847 में कार्ल मार्क्स का विवाह उनके बचपन के मित्र जेनी के साथ हो जाता है। तो कुछ क्वेश्चन आप लोग यहाँ से भी याद रखेंगे, उनका, उनका विवाह किससे होता है, तो जेनी से, कब, तो 1847 में। आगे देखें हम लोग, कार्ल मार्क्स की मुलाकात 1844 में फ्रेडरिक एंगल से हुई और उनकी मित्रता जीवन भर बनी रही। मार्क्स ने एंगल के साथ 1848 में साम्यवादी घोषणा पत्र को प्रकाशित किया, जिसे आधुनिक समाजवाद का जनक कहा जाता है। आगे चलकर कार्ल मार्क्स ने 1867 में दास कैपिटल की रचना की, जिसे समाजवादियों की बाइबल कहा जाता है। तो कुछ क्वेश्चन आपको यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं, जैसे कार्ल मार्क्स फ्रेडरिक एंगल से कब मिले थे, तो 1844 में। उन्होंने साम्यवादी घोषणा पत्र कब प्रकाशित किया, तो 1848 में। और आधुनिक युग में समाजवाद का जनक किसे कहा जाता है, तो साम्यवादी घोषणा पत्र को। यह भी आपके क्वेश्चन बन सकता है कि दास कैपिटल किसकी रचना है, तो कार्ल मार्क्स की। कब इन्होंने रचना किया था, तो 1867 में। और समाजवादियों के बाइबल किसे कहा जाता है, तो इसका भी आंसर हो जाएगा आपका दास कैपिटल को। तो अगर आप लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन याद कर लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे आपका 100% कमांड रहेगा। और अगर आपने मेरे पहले वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे देखे हैं तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक लाइन को प्लस करेगा। तो अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन याद करते हैं तो लॉन्ग आंसर लिखने में उससे भी आपको काफ़ी मदद मिलेगी।
कार्ल मार्क्स की मृत्यु 14 मार्च अठारह में चौंसठ वर्ष की आयु में लंदन में हुआ। तो एक क्वेश्चन आपको यहाँ से भी याद रखें कि उनकी मृत्यु कब हुई, तो 14 मार्च अठारह में, उस समय उनकी उम्र चौंसठ वर्ष की थी और इनकी मृत्यु लंदन में हुआ था। तो आइए हम लोग बात करते हैं अब कार्ल मार्क्स की रचनाएं में। कार्ल मार्क्स के दो रचनाएं काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। पहला कम्युनिस्ट घोषणा पत्र, जिनका रचना उन्होंने फ्रेडरिक एंगल के साथ मिलकर किया था, और दूसरा दास कैपिटल। तो आइए जानते हैं कम्युनिस्ट घोषणा पत्र के बारे में। कम्युनिस्ट घोषणा पत्र वैज्ञानिक कम्युनिज्म का पहला कार्यक्रम मूलक दस्तावेज है, जिसमें मार्क्सवाद और साम्यवाद के मूल सिद्धांतों की विवेचना की गई है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें दास कैपिटल के बारे में, तो दास कैपिटल एक पुस्तक है जिसकी रचना कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ सड़सठ में की थी। इसमें पूंजी एवं पूंजीवाद का विश्लेषण है तथा मजदूर वर्ग को शोषण से मुक्त करने के उपाय बताए गए हैं। इस पुस्तक के द्वारा एक सर्वथा नवीन विचारधारा प्रवाहित हुई, जिसने संपूर्ण प्राचीन मान्यताओं को झकझोर कर हिला दिया। और याद रखना चाहिए कि इसको हम लोग समाजवादियों की बाइबल कहते हैं, इसी किताब को जो लिखी गई है कार्ल मार्क्स के द्वारा, जिसका नाम है दास कैपिटल, और यह प्रकाशित हुआ था अठारह सौ सड़सठ में। अब हम देखेंगे कार्ल मार्क्स के सिद्धांत के बारे में कि इनके सिद्धांत क्या कहते हैं। तो पहला इनका सिद्धांत था वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, दूसरा सिद्धांत था इनका द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, तीसरा सिद्धांत है इनका इतिहास के भौतिकवाद की व्याख्या, इनका चौथा भी सिद्धांत है, चौथा सिद्धांत है मूल्य एवं अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, और पांचवा हम लोग सिद्धांत देखते हैं इनका राज्यहीन तथा वर्गहीन समाज की स्थापना। तो कुल, कुल मिला के इन्होंने पांच सिद्धांत दिए थे जो आपके सामने इस प्रकार से हैं। वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, दूसरा द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, तीसरा इतिहास के भौतिकवाद की व्याख्या, और चौथा था मूल्य एवं अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, और पांचवा सिद्धांत था राज्यहीन तथा वर्गहीन समाज की स्थापना। तो ये पांचों सिद्धांत आप लोग याद रखेंगे और इनके कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा पूछे गए हैं एग्जाम में और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर जरूर करें।